हेलो दूस्तों नमश्कार आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ OnePlus 80 के नए अपडेट के बारे में Oxygen OS 11.0.6.7 के बारे में बात करने वाला हूँ कि इस अपडेट में आपको क्या कुछ नया और क्या कुछ खास देखने को भी लाता है यह नोटिस के साथ में आप अगर अपडेट करना चाहा है अपनी डेवाइस को अपडेट कर सकते हैं वरन्ना आप अपने पहले के अपडेट पर चल रहे हैं उसी अपडेट पर आप अपनी डेवाइस को रन पर आए क्योंकि तो आगे मैं बढ़ता हूँ अपनी वीडियो में आप से चेल्ज लॉक की बारे में बात करूँ तो जैसे कि आप यहाँ पर चेल्ज लॉक देख सकते हैं तो यहाँ पर मैं यह चेल्ज लॉक आपको Oxygen Updater अप्लिकेशन से दिखाऊं क्योंकि अगर आप यहाँ पर अपडेट कराते हैं अपने डेवाईस को तो आपको अगर यह अपडेट नहीं आया है आपको यहां पर जो इसका ओरिजिनल फाइल साइज है केवल वह ही आपको देखने को भूलेगा अगर आप इसका फुल रॉम पैकेज डालोड करना चाहते हैं तो वहां पर फुल अपडेट को चूज करना होगा तो यहां पर आप देख सकते हैं ऑक्सीजन ओएस 11.0.6.7 शिटम के अंदर आपको अप्टिमाइज दा एक्स्पेरियेंश औफ फुल स्क्रीन गेस्टर दिखने को मिल जाते हैं तो यहां पर फुल स्क्रीन गेस्टर कुछ इस तरीकी से हम लोग यूज करते हैं वो यहां पर अप्टिमाइज किये हुए दिखने को मिल जाता है साथ में newly added keyboard height adjustment where you can rise or hide the bottom shortcut bar for a better input experience go to setting system language and input keyboard height adjustment तो यह फीचर्स आपको keyboard height adjustment का एक नए आया है जो कि आपको setting के अंदर system पर टैप करते हुए language and input पर जाने पर दिखने को मिल जाता है तो यह फीचर्स आपका जब बढ़ करता है जब आप यहां पर तिरब बार आता है इसके द्वारा आप इससे हाइड कर सकते हैं तो ऐसा कुछ आपको बार यहां पर देखने को मिल जाता है तो यह कुछ आपको एक नया features available हो जाता है इसे के साथ updated and descriptive page to tutorial 2011 यहां पर November मन्त का आपको यहां पर आपको दिसंबर का मिला चाहिए था ऐसा चाहिए था क्योंकि दिसंबर मन्त अब निकलने ही बाला है तो उन्होंने यहां पर आपको यहां पर देखने को मिलेगा साथ में गैलरी के अंदर यहां पर कभी-कभी हम लोगों की फोटो जो आया पर गैलरी में स्वाप नहीं कर देती ऐसा कुछ एशू कभी-कभी आ जाता था उस चीज को भी यहां पर फिक्स किया गया है साथ में नेटवर्क के अंदर फिक्स दा इसू देट दा वाई-फाई कनेक्शन फेल्ड इन ए कभी-कभी यहां पर वाई-फाई कनेक्शन फेल्ड हो जाता था अपने अपनी नेटवर्क को छोड़ देता था तो उसको यहां पर इंप्रूब किया गया है और काफी ज्यादा यहां पर इस्टिवल्टी लाई गई है तो यहां पर नेक्स पॉइंट उसी को लेकर देखन यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर यह चीज भी आपको बताईगी है कि आप अगर इस एप्लिकेशन को अनिस्टॉल करना चाहें तो यहां पर आपको बन प्लेस का खास दोर से इस्टोर एप्लिकेशन दिक्रिक कुमें जाता है पर मैंने उसको ग्लीट कर दिया है आप चाहें तो उसे रख सकते हैं अपने डिवाइस पर पर अगर आप उसे डिलीट करना चाहें उसके बाद में भी आप डालूट करना चाहें तो उसके लिए आपको यहां पर गूगल प्लेस्टोर पर जाना होगा और यहां पर बन प्लेस स्टोर आपको सर्च कर देना है बन 241 कि आप अपने डिवाइस पर अपडेट कर सकते हैं तो मीद करता हूँ आज की यह मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी इसके लिए आप हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूलें साथ में आपको अगर यह अपडेट नहीं आया तो इसके लिए सब्सक्राइब की जरू कर लें थैंक्यू जाएंग्या भारत बंदे मात्रम